हेलो गाइस, दोस्तों Kirat Ki Series में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि कोटक महिंद्रा की बैंक की इंटरनेट साइट में आप beneficiary कैसे ऐड कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो मैं आप दूसरी बार बना रहा हूँ। पहले मैंने 2-3 साल पहले ये वीडियो बनाई थी, तब तक फॉर्मेट कुछ और था। अब इस इंटरनेट साइट में कोटक महिंद्रा ने अपनी साइट में फॉर्मेट में कुछ चेंजेस कर दिए हैं, इसलिए मैं अभी दोबारा ये वीडियो बना रहा हूँ कि नए फॉर्मेट में ये कैसे काम करता है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों कि इंटरनेट बैंकिंग में beneficiary कैसे ऐड किया जाता है।
दोस्तों यहाँ पे ऊपर CRN number डालेंगे, यूज़र ID अपना, और नीचे पासवर्ड डालेंगे। नीचे फिर लॉगिन कर देंगे, सिक्योर लॉगिन। इसके बाद आपके मोबाइल पे OTP आएगा, उसको OTP को डालने के बाद सिक्योर लॉगिन कर देंगे। तो इसके बाद लॉगिन हो जाएगा। ये हमारा होम पेज है। यहाँ पे सबसे सेकंड का ऑप्शन है हमारा पेमेंट एंड ट्रांसफ़र का ऑप्शन है, जो यहाँ पे जाना है, पर हम बैंकिंग के थ्रू भी जा सकते हैं। ये थर्ड ऑप्शन बैंकिंग का है, ये यहाँ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से भी हम घूम के पेमेंट ट्रांसफ़र में ही चले जाएंगे। पेमेंट ट्रांसफ़र का ऑप्शन नया है, पहले ये नहीं था। यहाँ पे या देखिए यहाँ पे पेमेंट एंड ट्रांसफ़र का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करके इसको ओके करेंगे। ये देखिए आगे हमारा ये खुल गया पेज, वही पेमेंट एंड ट्रांसफ़र का पेज खुल गया। यहाँ पे नीचे सेंड मनी है, बिल पेमेंट है, और अब यहाँ पे beneficiary ऐड करेंगे, न्यू beneficiary करेंगे, manage beneficiary, new add beneficiary पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे कोटक बैंक, अगर आपके कोटक बैंक में ट्रांसफ़र करने हैं तो कोटक बैंक में कर सकते हैं। आपके अकाउंट नंबर की ज़रूरत होती है इसके लिए। अगर आप कोटक बैंक के अलावा किसी और बैंक में कर रहे हैं तो उसको सिलेक्ट करेंगे। सबसे पहले IFSC code की ज़रूरत पड़ेगी, IFSC code सही होना चाहिए। फिर नीचे अकाउंट नंबर, पूरा अकाउंट नंबर डालेंगे, और दूसरी तरफ कन्फर्म अकाउंट नंबर भी डालना है, उसी अकाउंट नंबर को दोबारा डालना है, कन्फर्म करना है हमने। फिर नीचे अकाउंट टाइप, कौन से टाइप का अकाउंट है जिसको ऐड कर रहे हैं, सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट है, ओवरड्राफ्ट है, कैश क्रेडिट है, जो भी है उसको टाइप सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पे नाम देना है beneficiary का, beneficiary का एक निक नेम भी देना है। हर beneficiary का एक निक नेम होता है यहाँ पे। फिर इसको कंटिन्यू कर देंगे। ये देखिए सारी डिटेल चेक करके जो आपने फीड की थी इसको सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों एक्टिवेशन की आएगी आपके मोबाइल नंबर पे, एक मैसेज के थ्रू आएगी। यहाँ पे हमने वो एक्टिवेशन की लिखनी है। एक्टिवेशन की डालते ही इसको एक्टिव now कर देंगे। एक्टिव now करते ही ये हमारा beneficiary जो है वो एक्टिव हो जाएगा। ये देखिए beneficiary एक्टिवेटेड सक्सेसफुली। तो इस तरह से इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे अगर हमने Fund transfer करना है तो कर सकते हैं, मैनेज beneficiary में उसको देख भी सकते हैं।
Fund transfer. Kotak Mahindra की खास बात यह है कि आप beneficiary ऐड करने के बाद एकदम से ही अपना Fund transfer कर सकते हैं और पहले 24 घंटे के अंदर आप सिर्फ 50,000 ही ट्रांसफ़र कर सकते हो। अगर आपने इससे ज़्यादा ट्रांसफ़र करने हैं तो आपको 24 घंटे की वेट करनी पड़ेगी। 24 घंटे बाद ये beneficiary पूरी तरह से एक्टिवेट हो जाता है और आप इससे अपनी लिमिट, जितनी आपकी अकाउंट की लिमिट होती है, आप उस लिमिट तक अपना Fund transfer कर सकते हैं। तो दोस्तों दूसरे बैंक जो है वो इतना, अगर दूसरे ICICI bank ले लीजिए, SBI ले लीजिए, PNB ले लीजिए, HDFC ले लीजिए, आप beneficiary ऐड करते हैं तो उसमें कुछ टाइम लगता है। जब beneficiary ऐड करते हैं तो वो आधा घंटा या 1 घंटा 2 घंटे लेते हैं beneficiary को अप्रूव करने में। लेकिन कोटक महिंद्रा बैंक में ऐसा नहीं है। कोटक महिंद्रा बैंक में आप जैसे ही beneficiary को ऐड करते हैं उसके बाद ही आप 50,000 तक पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से देखा कि हम कोटक महिंद्रा की इंटरनेट बैंकिंग साइट में beneficiary कैसे ऐड करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को Like और शेयर ज़रूर करें और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।